हाई गूद इमिनेंग विलकम ओन दिस टैनल तो आज हम जो है पार्ट 18 करने जा रहा है इससे प्रिजेंट कंट्यूनियस या प्रिजेंट प्रोग्रेसिव टेंस का इससे पहले हमने आपने देखा है कि कितने सारे हमने कर चुके हैं इसमें डेली लाइफ सेंटेंस में तो च क्विश्चन है वह है वह काम नहीं कर रही है तो इसके बन जाएंगे शी इस नॉट या इसंट या तो शी इस नॉट हो जाएंगे या इसंट डूइंग दावर्क या शी इसंट वर्किंग नेक्स्ट है तुम उसे क्यों सता रहे हो क्यों क्यों हो जाएंगे वाई वाई आर यू टीजिंग हिम नेक्स्ट है क्या वह आजकल इन दिन वो काम नहीं कर रहा है तो वह के साथ इस लगाते हैं तो इस सुरू में ही आ जाएगा इस ही हैं नौट वर्किंग या तो वर्किंग या दूइंग दा वर्क कुछ भी लिख सकते हैं दूइंग दा वर्क दिज डेज या तो डिज डिज लिख लिजे या तो नौई डिज लिख लिजे नौई डिज एक और बनेगा कि यह जो इस नौट है इसको आप शुरू में यहां लिख सकते हैं इसंट ठीक है बाके ऐसे रहेगा इसंट ही वर्किंग या दूइंग दवर्क इस देज और नौई देज क्या वो नाष्टा नहीं बना रही है नेक्स्ट है इस शी नौट मेकिंग या कुकिंग ब्रेपफास्ट ब्रेपफास्ट नेक्स्ट है क्या हम लोग घर नहीं जा रहे हैं तो इसमें हो जाएंगे आर आ जाएंगे या तो शुरू में रख लो आर वी नौट गोइंग टू होम या बन जाएंगे आरंट वी गोइंग होम कुछ भी बना सकते हैं या तो आर वी नौट गोइंग टू होम या आरंट वी गोइंग होम अच्छा यहां पर टू हटा देना टू नहीं लगेगा आर वी नौट गोइंग होम या आरंट वी गोइंग होम दोनों में से कोई एक हो जाएंगे चलिए कुछ और भी सेंटेंस देखते हांगे तो अगला जो सेंटेंस है वह है वह मुझे मार रहा है तो इसके हो जाएंगे ही इज बीटिं में नेक्स्ट है वह लोग उसे बुला रहे हैं तो दे आर कॉलिंग हिम नेक्स्ट है तुम लोग हमें क्यों सुना रहे हो तो वाई आर यू टेलिंग अस नेक्स्ट है ये बच्चे अभी सबक याद कर रहे हैं तो दी चिल्ट्रें डेमन्स्ट्रेटी प्रणॉन में बताया था इस दैट इस दोस का प्रियों कैसे करते हैं पास के लिए दीज दिस होते हैं तो दीज चिल्ट्रें आर लर्निंग होमवर्क नाव वे बच्चे खेल खेल ले हैं तो दो चिल्ट्रें हो जाएंगे वे बच्चे के दो चिल्ट्रें और प्लेंग गेम्स तो इसी तरह के कुछ और सेंटेंस आपको हम स्कुन पर दे दे रहे हैं और आपको जो है उसको होमवर्क में बना लेना है नोट्बुक या कॉमेंट बॉक्स में इससे आपको प्रजेंट कंट्यूनियस या प्रोग्रेसिव के प्रैक्टिस हो जाएगी साथ में आप President Continuous Progressive Tense की वीडियो को देख सकते हैं जो हमने अभी अपलोड कर रखा है ठीक है चलिए अब अगला पार्ट करने जा रहे हैं